Hello students, good morning. So आज मैं आप लोगों को class-10th के life process से हमारा जो एक टॉपिक है परिवहन, यानी कि वाहन, ट्रांसपोर्टेशन, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस chapter से यानी कि life process से हम लोगों ने क्या-क्या चीज़ें पढ़ चुके हैं। इसमें जैसे पहला टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा Nutrition, ठीक है, Nutrition पढ़ा, और उसके बाद फिर इसी में हमने पढ़ा Respiration पढ़ा, Respiration पढ़ा। हालांकि हम लोगों ने ये यानी कि परिवहन ट्रांसपोर्टेशन जो है, ट्रांसपोर्टेशन जो है, इसे भी हम लोगों ने पढ़ा सर्कुलेटरी सिस्टम में। ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम में इसे भी पढ़ा है। तो इसमें से कुछ मेन मेन टॉपिक हैं जो मैं आप लोगों को आज यहाँ पे समझाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे देखिए हम लोग यहाँ पे हैं कि परिवहन क्या होता है, यानी वाहन क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है। तो जो वाहन होता है, अगर हम सीधी भाषा में इसका मतलब समझें कि किसी भी चीज़ का कोई एक चीज़ है, मान लीजिए कोई भी एक वस्तु है, इस वस्तु का इस एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने की क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, वाहन या परिवहन, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन। यहाँ पर इसका प्लेस, यहाँ ये एक प्लेस पे थी और यहाँ से इसको हम ले जाकर यहाँ रखें, ये दूसरे प्लेस पर पहुँच गई। तो ये सारी क्रियाएं हमारी क्या कहलाती हैं, परिवहन के अंतर्गत आती हैं। अब इसमें हम लोग पढ़ेंगे ये होता कैसे है, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। जैसे देखते हैं कि जो हमारी बॉडी होती है, हमारा शरीर होता है, उसमें जो भोज्य पदार्थ होते हैं या वर्ज्य पदार्थ होते हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड या साल्ट होते हैं, इनका जो परिवहन होता है वो रुधिर के द्वारा होता है, यानी कि ब्लड के द्वारा होता है। ये किसके द्वारा होता है, ब्लड के द्वारा होता है। अब अगर हम देखें कि जो परिवहन है इसमें जो मुख्य रूप से कुछ चीज़ें आती हैं उनके बारे में हम लोग अगर देखें तो वो पहला हम लोग पढ़ेंगे इसमें रुधिर, दूसरा क्या है हृदय, तीसरा क्या है रुधिर वाहिकाएं, यानी कि ब्लड, हार्ट और ब्लड वेजल्स। ये इतनी सारी चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं किसमें, परिवहन में। तो अगर हम पहले एक टॉपिक की बात करें इसमें कि रुधिर क्या है, मान लीजिए तीन चीज़ें हमें पढ़नी इसमें, रुधिर, हार्ट और रुधिर वाहिकाएं। तो इसमें हम लोग पहले एक एक चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि रुधिर क्या होता है।
तो अगर हम रुधिर के बारे में पहले बात करें तो यह एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है। अगर रुधिर के बारे में आपसे कोई भी पूछता है तो आप पहले इसे बताएंगे यह एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है, यानी कि लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू। आप लोगों को ऊतक पढ़ाया गया होगा क्लास नाइन्थ में, ये सारे टिश्यू पढ़ाए गए हैं, तो उसमें कनेक्टिव टिश्यू पढ़ाया जाता है। रुधिर जो होता है वो एक तरल संयोजी ऊतक होता है। अब सेकंड पॉइंट इसका क्या है कि इसका जो पीएच मान होता है वो सेवन पॉइंट फोर होता है। इसका जो पीएच मान होता है वो सेवन पॉइंट फोर होता है। अगर मान लीजिए किसी भी चीज़ का, किसी भी मटेरियल का पीएच मान सात से ऊपर है, यानी सेवन के ऊपर है, तो चीज़ क्या होती है, क्षारीय होती है, यानी कि ये बेसिडिक होगा, बेसिडिक होगा, यानी कि क्षारीय होगा। रुधिर क्या है, क्षारीय होता है। और जो अगर इसके बारे में और हम लोग बात करें तो जो ब्लड का लाल रंग होता है, देखें आप ब्लड का क्या होता है, लाल रंग होता है, ये किसके कारण होता है, हीमोग्लोबिन के कारण होता है। ये ब्लड के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, इसे आप नोट भी कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट मैंने क्या बताया कि इसका जो लाल रंग होता है किसके द्वारा, किसके कारण होता है, हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अब अगर और इसके बारे में हम लोग बात करें कुछ, तो जैसे हम लोग अभी पढ़ेंगे कि जो ब्लड होता है इसे मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है। इसे मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है। पहला क्या होता है, रुधिर प्लाज्मा होती है, यानी कि आप कह सकते हैं आप ब्लड प्लाज्मा। और दूसरा जो होता है रुधिर कोशिकाएं या रुधिर कणिकाएं, आप इन्हें कह सकते हैं, रुधिर कोशिकाएं या रुधिर कणिकाएं कह सकते हैं। तो जो रुधिर प्लाज्मा होता है, ये आप लोग इतना डिस्कस इसके बारे में हम लोग बताएं भी, आपको पढ़ाएं भी, रुधिर प्लाज्मा पूरे ब्लड का हमारे शरीर में, जैसे मान लीजिए कि अगर और हम इसके बारे में बात करें कि एक स्वस्थ मनुष्य में, एक स्वस्थ मनुष्य में यानी पुरुष में ब्लड की जो मात्रा होती है वो लगभग पाँच से छः लीटर होती है, पाँच से छः लीटर होती है। अगर यहीं पे हम महिलाओं की बात करें, यानी कि स्वस्थ महिलाओं की, तो उसमें क्या होगा, पाँच सॉरी चार से पाँच लीटर होती है, ठीक। तो इसके बारे में ये बात करें हम तो इतना होगा। अब इसमें से अगर हम लोग बात करें कि जो पाँच से छः लीटर ब्लड होता है हमारे शरीर में, बॉडी में, उसमें से लगभग उसमें से लगभग फिफ्टी से यानी मान लीजिए फिफ्टी फाइव परसेंट जो होता है वो क्या होता है, रुधिर प्लाज्मा होता है।
55 से यानी 50 से लेकर के 50 परसेंट से लेकर के 55 परसेंट तक उसमें क्या होता है आपका रुधिर हो, रुधिर प्लाज्मा पाया जाता है। पूरे रुधिर का 50 से 55 परसेंट रुधिर प्लाज्मा होता है। अब वहीं अगर हम बात करें कि रुधिर कोशिकाएं क्या होती हैं, रुधिर कणिकाएं क्या होती हैं, तो ये पूरे आपके ब्लड का 40 से 45 परसेंट का पार्ट होता है। 40 से 45 परसेंट पार्ट होता है किसका, आपके पूरे रुधिर का। रुधिर कोशिकाएं या रुधिर कणिकाएं भी आप इसे कह सकते हैं, ब्लड कार्पसेल्स या ब्लड सेल्स। ठीक, अब देखिए अगर इसमें हम ब्लड कार्पसेल्स में बात करें तो इसमें कुछ होती हैं, जैसे इनके पार्ट पहला देखिए कि क्या होंगी, आरबीसी होंगी, रेड ब्लड सेल्स कार्पसेल्स, दूसरी WBC white blood corpuscles, और तीसरा क्या होता है, प्लेटलेट्स होती हैं। ठीक है, तो जो आरबीसी होती हैं ये हमारे ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन करती हैं, यानी कि ऑक्सीजन का परिवहन करती हैं। इसका कार्य क्या होता है, ऑक्सीजन का परिवहन करना। फिर डब्ल्यूबीसी हमारे इम्यूनिटी बढ़ाती हैं। प्लेटलेट्स क्या होती हैं, जैसे ही हमारे शरीर में कहीं पर भी कुछ, यानी मान लीजिए एक्सीडेंट हो गया या हमारे बॉडी में नुकसान हुआ, कट गया कहीं पे, तो ये प्लेटलेट्स ही होती हैं वहाँ पे जा कर के ब्लड क्लटिंग का कार्य करती हैं, यानी कि जो हमारा रुधिर होता है उसका थक्का जमाती हैं, ताकि जो ब्लड का रक्तस्राव हो रहा है, जो रक्तस्राव हो रहा है, ब्लडिंग हो रही है, वो रुक जाए। ठीक है, ये प्लेटलेट्स का कार्य होता है। अब अगर वहीं पे हम प्लाज्मा की बात करें, इसका कार्य क्या होता है, तो हमारे शरीर में भोज्य पदार्थ, वर्ज्य पदार्थ, कार्बन डाइऑक्साइड, जो लवण यानी कि सॉल्ट होते हैं, इनका परिवहन होता है प्लाज्मा के द्वारा। इनका परिवहन होता है प्लाज्मा के द्वारा। ठीक, तो इतनी बातें हो गई हमारी इनके बारे में, रुधिर के बारे में हम लोग इतना जाने। अगर अब अगर हम यहीं पे बात करें थोड़ा से हीमो, एक शब्द यहाँ पे आया था, जैसे देखते हैं हम लोग हीमोग्लोबिन। ठीक, ये हमारा हीमोग्लोबिन है। अगर हम इसकी बात करें तो एक हेल्दी पुरुष में, मान लीजिए एक हेल्दी मेल में जो इसकी मात्रा होती है, अगर प्रतिशत में हम बात करें तो 14 से लेकर के 18 पर 100 एम एल रुधिर होती है। यानी कि अगर किसी हेल्दी मनुष्य की बात करें, हेल्दी पुरुष की बात करें, तो उसके 100 एम एल रुधिर में, अगर उसके 100, उसका 100 एम एल रुधिर हम लें तो उसमें 14 से 18 ग्राम तक, 14 से 18 ग्राम तक हीमोग्लोबिन की मात्रा होगी। 14 से 18 ग्राम हीमोग्लोबिन की मात्रा होगी। अब अगर यहीं पे हम लोग हेल्दी फीमेल की बात करें, एक यानी किसी स्त्री की बात करें, तो उसमें जो इसकी मात्रा होती है वो होती है 12 से सोलह। बारह से सोलह ग्राम, ये याद रखना, बारह से सोलह ग्राम पर हंड्रेड एम एल रुधिर, पर हंड्रेड एम एल ब्लड होती है। ठीक, अब देखें अगर किसी हम चाइल्ड की में बात करें या बच्चों में बात करें तो इसमें जो इसकी मात्रा होती है वो होती है ग्यारह से तेरह ग्राम पर हंड्रेड एम एल। ठीक, अगर यहीं पे हम मान लीजिए कभी-कभी आपको ये आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूँ, बाकी ये पूछा नहीं जाता। ठीक है, तो ये सारी इसके हीमोग्लोबिन के बारे में बात हो गई। तो अब हम लोग बात करते हैं, देखिए कि जैसे कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं कि जो एक कोशिकीय जंतु होते हैं, जो एक कोशिकीय जंतु होते हैं, जैसे कि एग्जांपल में अमीबा, पैरामीशियम, तो इनमें जो भोज्य पदार्थ ऑक्सीजन तथा जल के अणु जो होते हैं, इनका जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो विसरण, विसरण के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? विसरण के द्वारा होता है, जिसे हम लोग कहते हैं डिफ्यूज़न। डिफ्यूज़न आप लोग डिफ्यूज़न पढ़े होंगे, ये फिजिक्स में भी होता है, आप पढ़े होंगे, केमिस्ट्री में पढ़ाया जाता है, बायोलॉजी में भी इसका कार्य है। तो डिफ्यूज़न दरअसल होता क्या है, जैसे यहाँ पे मैं आपको डिफ्यूज़न के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ कि डिफ्यूज़न जो होता है ये higher concentration to lower concentration होता है। जैसे मान लीजिए higher concentration, higher concentration, concentration to lower concentration, to lower concentration, ठीक है, टू लोअर कंसंट्रेशन होता है। मान लीजिए अगर यहाँ पे हम लोग बात करें कि अगर हम एक बॉक्स बनाते हैं, देखिए इसमें कुछ ऐसे कण हैं जिसकी मात्रा क्या है, इसमें ज़्यादा कर देते हैं, इसमें अगर ज़्यादा है, देखिए यहाँ पे ज़्यादा है, अभी ये लाइन यहाँ पे आप इसे इरेज कीजिए, इस तरह से ज़्यादा आपको समझ में आएगा। ठीक है, ये आप देखिए ये हमने बनाया और यहाँ पर जो है ये कुछ मॉलिक्यूल्स जो हैं ये कम है। तो अगर हम यहाँ पे अब एक बीच में लाइन करते हैं, अब देखेंगे कि जो इधर के मॉलिक्यूल्स हैं ये जंप करके इधर आएँगे, यानी कि अगर देखिए यहाँ पे एक हम पॉइंट लेते हैं इतने में, तो इसमें देखिए मॉलिक्यूल्स मिनिमम टू से मान लीजिए फोर या फाइव हैं, और अगर इधर इतना ही एक हम पॉइंट लेते हैं तो इसमें देखेंगे यानी कि वन में भी टू, यानी एक या हो सकते हैं और या दो हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये क्या है, लोअर कंसंट्रेशन है आपका, और ये क्या है, हायर कंसंट्रेशन है। तो इसके जो हायर कंसंट्रेशन के मॉलिक्यूल्स होते हैं ये लोअर कंसंट्रेशन के मॉलिक्यूल की ओर जंप करते हैं, और जब तक इधर से जंप करेंगे जब तक दोनों तरफ का बैलेंस ना हो जाए, यानी दोनों तरफ बराबर ना हो जाए, इसे हम बोलते हैं विसरण यानी कि डिफ्यूज़न। इसी क्रिया को हम बोलते हैं डिफ्यूज़न। ठीक है, अब हम लोग जो हमारा मेन टॉपिक है इसमें कि मानव में वहन किस प्रकार से होता है, मानव में ट्रांसपोर्टेशन किस प्रकार से होता है। तो मानव में वहन के को पढ़ने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा परिसंचरण तंत्र। मैं आपको बता दूं परिसंचरण तंत्र यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम। थोड़ा सा देखते हैं जो हम लोग पढ़ेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम। अगर आपके आपको सर्को सर्कुलेटरी सिस्टम की बात की जाती है यानी परिसंचरण तंत्र की बात की जाती है तो देखेंगे ये दो प्रकार के होते हैं। एक होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, एक क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। यानी कि एक होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम और दूसरा होता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। देखिए जो क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, हिंदी में बात करें कि बंद परिसंचरण तंत्र, और ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब क्या है, खुला परिसंचरण तंत्र। तो अगर क्लोज की हम बात करें जो बंद होता है, इसमें रुधिर वाहिनियाँ पाई जाती हैं, यानी कि ब्लड वेजल्स पाई जाती हैं। सीधे से आप कह, कह सकते हैं कि इसमें जो Circulation होता है, परिवहन होता है, ये एक नली के द्वारा होता है, एक नलियों के द्वारा होता है। और जो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है इसमें किसी भी प्रकार की नली या वेजल्स, वाहिनियाँ, डक्ट नहीं पाई जाती हैं, इसलिए इसे हम ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। और ये होता है लोअर ऑर्गेनिज्म में। ये क्या होता है, लोअर ऑर्गेनिज्म जो हमारे छोटे जीव होते हैं उनमें पाया जाता है ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, जैसे कि वो छोटे होते हैं तो उनमें कोई डक्ट की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे इसे हम समझें कि मान लीजिए जैसे हम लोग किसी मान लीजिए किसी खेत में हमें पानी सिंचाई करना है और वो आपकी मोटर से काफ़ी नज़दीक है, आपके मोटर से काफ़ी नज़दीक है, तो आप उसमें नाली कोई या मान लीजिए नाली बनाकर ही उसमें हम क्या कर सकते हैं, नाली बना देंगे और उसका जो वाटर होगा यानी कि पानी होगा वो आपके खेत में पहुंच जाएगा। पहुंच जाएगा कि नहीं पहुंच जाएगा? मान लीजिए हम नाली इस तरह से बना देंगे तो वो आपके खेत में पानी पहुंच जाएगा। लेकिन अगर यही वाटर को हमें मान लीजिए बहुत दूर ले जाना पड़े, बहुत दूर ले जाना पड़े, जैसे मान लीजिए कि मान लीजिए जैसे प्रयागराज से कानपुर ले जाना है, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, उसे नाली नाली बना कर ले जाएंगे। उसमें क्या होगा, आप ऐसे छोड़ देंगे वो नहीं जाएगा। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें पाइप बिछाना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, उसके लिए हमें पाइप लगाना पड़ता है। तो हम जो पाइप के द्वारा यानी नलियों के द्वारा जो Circulation होता है उसे हम बोलते हैं क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। और जो ऐसे ही Circulation होता है बिना किसी डक्ट के, बिना किसी वेजल्स के, तो उसे हम बोलते हैं ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, तो जो मनुष्य होते हैं, जो हायर ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो बड़े जीवधारी होते हैं, उनमें क्या होता है, पूरी शरीर में हमें ब्लड को ब्लड Circulation करता है, सारे भोज्य पदार्थों को ले जाता है, तो उसमें हमें यानी कि नली की आवश्यकता होती है, पाइप की आवश्यकता होती है। तो अगर आपसे पूछा जाए तो मनुष्य में जो होता है क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है। अब इसमें भी परिसंचरण तंत्र दो होते हैं। जैसे हम मनुष्य में सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो इसमें दो होते हैं। जैसे एक की बात करें तो एक होता है हमारा रुधिर परिसंचरण तंत्र और दूसरा जो होता है वो होता है लसिका परिसंचरण तंत्र, यानी कि ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, और दूसरा जो होता है वो लिम्फेटिक सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम भी इसे आप कह सकते हैं और वैस्कुलर सिस्टम भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें ब्लड वेजल्स होती हैं और लिम्फेटिक सिस्टम पे में लिम्फ वेजल्स होती हैं। ठीक, तो ये मानव में वहन के लिए हम पढ़ेंगे रुधिर परिसंचरण तंत्र पढ़ेंगे। ठीक है, इसमें क्या क्या आएगा, मान लीजिए रुधिर परिसंचरण तंत्र पढ़ने के लिए हमें रुधिर वेजल्स यानी कि ब्लड वेजल्स पढ़ना पड़ेगा। इसमें क्या क्या ब्लड ब्लड वेजल्स में आप लोगों को मैं पढ़ाऊंगा, आर्टरीज, वेन्स, ठीक है, और ये सारी चीज़ें इसमें पढ़ेंगे। और लसिका में क्या होगा, सिर्फ लिम्फ वेजल्स होंगे। इसका मतलब क्या है, ये जो वेजल्स ये आ रहा है, ये किसी आपके नलिका, मान लीजिए कोई एक नलिकाएं या वाहिनियों का एक जाल होता है, जो नलिका और वाहिनियों का क्या होता है, एक जाल होता है, यही हमारा बनाता है सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में। अब इसमें हमें सब सारी चीज़ पढ़ने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा हृदय यानी कि हार्ट। फिर इसके बाद ये हो जाएगा रुधिर, हम रुधिर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे क्या, इसमें हम लोग पढ़ेंगे अब हार्ट। अब हार्ट पढ़ेंगे कि उसमें क्या-क्या होता है, कैसे उसमें Circulation होता है। ठीक है, फिर ये इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे रुधिर वाहिकाएं। तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोग इसे रिवीज रिवीजन इसका कर लीजिए, जो भी हो रिवाइज कीजिए, पढ़िए। ठीक है, और अब जो आगे का होगा वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।